दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं ramayan के एक ऐसे पात्र के बारे में जो विलुप्त हो गया है, जिसके बारे में आज तक यह भी पता नहीं चल पाया है कि वह आज कहाँ है, जिसके ऊपर पूरी ramayan रची गई। ramayan तो आप सभी ने सुनी होगी और देखी होगी, लेकिन एक खास सवाल जो लोगों के जहन में बार-बार उठना है, यह कि ramayan में आखिर रावण के वध के बाद रावण की बहन सूर्पनखा का क्या हुआ, आखिर कहाँ चली गई थी शूर्पणखा? इसका रहस्य हम आपको आपके अपने YouTube channel system Thakur UK18 के माध्यम से हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलना। साथ में रोजाना ऐसी नई-नई वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। इससे क्या होगा कि हमारे आने वाली सभी वीडियो तुरंत आपके पास पहुंच जाएंगे। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ramayan में सभी राक्षसों का वध हुआ था, लेकिन रावण की बहन सूर्पनखा का वध नहीं हुआ था। रावण के वध बाद विभीषण को लंका का राजा बना दिया गया था, लेकिन शूर्पणखा का वध नहीं हुआ था। उसकी नाक और कान काटकर छोड़ दिया गया था। इस घटना के अलावा शूर्पणखा का जिक्र कहीं पर नहीं मिलता है। दोस्तों, आपको यह घटना तो याद होगी जब भगवान श्री राम के वनवास के दौरान शूर्पणखा उनके पास जाती है और श्री राम से विवाह का प्रस्ताव रखती है। श्री राम पहले से शादीशुदा थे, इसलिए उन्होंने सूर्पनखा का प्रस्ताव अस्वीकार कर दिया था।
आपको यह भी याद होगा कि विवाह का प्रस्ताव अस्वीकार होने के बाद शूर्पणखा ने सीता जी पर हमला कर दिया था और इस पर वहां पर मौजूद लक्ष्मण जी ने शूर्पणखा के नाक और कान काट दिए थे। नाक और कान कट जाने के बाद शूर्पणखा अपने चेहरे को कपड़े से छुपाकर रहती थी। दोस्तों, ramayan में रावण की मृत्यु के पश्चात रावण की बहन शूर्पणखा दैत्य गुरु शुक्राचार्य के पास गई और जंगल में उनके आश्रम में रहने लगी थी। राक्षसों का वंश समाप्त हो, इसलिए शुक्राचार्य ने शिव जी की घोर तपस्या की। शुक्राचार्य की तपस्या से भगवान शिव बहुत प्रसन्न हुए और उन्होंने वरदान के स्वरूप भगवान शिव जी ने अपनी शिवलिंग शुक्राचार्य को दे दिया। शिवलिंग देकर भगवान शिव ने शुक्राचार्य से कहा, जिस दिन कोई भक्त इस पर गंगा जल चढ़ा देगा उस दिन राक्षसों का सर्वनाश हो जाएगा। शुक्राचार्य ने शिवलिंग को वैष्णव अर्थात हिंदुओं से दूर रेगिस्तान में स्थापित कर दिया। दोस्तों, वह जगह आज अरब देश में mecca madina के नाम से प्रसिद्ध है। सूर्पणखा, जो उस समय नाक कान कट जाने से अपना चेहरा ढक कर रखती थी, उसने अपना शेष जीवन वहीं पर बिताया और उसकी उसे परंपरा को उसके बच्चों ने पूरी तरह से निभाया और आज भी उस परंपरा को निभाया जाता है। उस परंपरा की संवाहक महिलाएं चेहरों को ढककर रहती हैं। सूर्पनखा के वंशज कालांतर में अमराई धर्म के अनुयायी हुए। दैत्य गुरु शुक्राचार्य द्वारा दैत्यों के जीवनदान।
फलस्वरूप वो अनुयायी शुक्रवार के दिन को विशेष महत्व देते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में दी गई जानकारी जनश्रुति हो पर आधारित है, अतः इसकी सत्यता या प्रामाणिकता की पुष्टि नहीं करता, लेकिन कालांतर से चली आ रही जनश्रुति हो मैंने जो बताया है वह आज भी काबा में होता है। यह महज एक संयोग नहीं हो सकता है, इसके कहीं ना कहीं सच्चाई जरूर है, क्योंकि आज भी काबा में दूसरे धर्म के लोगों का प्रवेश वर्जित है। आपकी इसके बारे में क्या राय है दोस्तों? हमें कमेंट में जरूर बताना कि आपको यह वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद दोस्तों। जय श्री राम।